Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि बी फार्मा के एडमिशन से रिलेटेड होने वाला है। तो कुछ चीज़ें मैं पहले आपको ब्रीफ में बता देता हूं, उसके बाद हम लोग इसके बारे में जो डिस्कशन है वो डिटेल में करेंगे। तो ये जिसके बारे में बता रहा हूँ ये HNB Garhwal university के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इसका जो कैंपस है वो श्रीनगर उत्तराखंड में है। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, ठीक है। तो कोई भी अप्लाई कर सकता है ऑल इंडिया से, क्योंकि इसमें जो एडमिशन होगा वो आपका CUET के थ्रू होने वाला है, ठीक है। और इसी तरीके के जो भी आपके लिए इन्फॉर्मेशन होती है, जो आपके लिए बेस्ट कोर्सेज हैं मैथ्स और बायो दोनों ही कैंडिडेट्स के लिए, तो उस पर मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो in case if you are new to this channel तो आप जो है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। बाकी एम्स में भी बीएससी नर्सिंग, बीएससी पैरामेडिकल के एप्लीकेशन फॉर्म्स निकले हुए हैं, उस पर भी मैंने काफी सारी वीडियोस अपलोड किए हैं ऑलरेडी, तो आप वो भी जाकर जाके जो है चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। बाकी CUET का फॉर्म कैसे फिल करना होगा उसके रिगार्डिंग आपको जो वीडियोस हैं उसके लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे, तो वहां से जाके आप उससे हेल्प ले सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। तो ये मैंने बता दिया उत्तराखंड में श्रीनगर एक जगह है गढ़वाल रीजन में, तो वहां पर जो है इसका कैंपस है जहां पर से आप बी फार्मा का कोर्स जो है वो कर सकते हो। तो इसमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि उत्तराखंड के कैंडिडेट्स ही एलिजिबल है, इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल है, कोई भी जो है अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो जो है, ठीक है। सभी हम लोग इन्फॉर्मेशन के बारे में हम लोग यहाँ बात कर लेते हैं, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर जो है बी फार्मा के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग सीट्स की बात कर लेते हैं, टोटल सीट्स यहाँ पर कितनी अवेलेबल हैं। तो फिफ्थ पॉइंट जो इसमें लिखा है फार्मास्यूटिकल साइंस, ठीक है, उसमें जो बी फार्मा कोर्स है ये एट सेमेस्टर का कोर्स आपका रहेगा, रेगुलर कोर्स है और इसका जो एडमिशन होगा वो merit based on CUET score के बेसिस पर रहेगा, ठीक है। वैसे HNB Garhwal university के तीन कैंपस हैं, एक श्रीनगर में, एक टिहरी में, एक पौड़ी में, लेकिन जो आपका बी फार्मा वाला कोर्स है वो सिर्फ श्रीनगर के कैंपस में अवेलेबल है और यहाँ पर जो टोटल सीट्स हैं वो आपकी सिक्सटी सीट्स यहाँ पर है, ठीक है। अब क्या है कि आप जब CUET का फॉर्म फिल कर सकते करते हो तो आप वहां पर मल्टीपल कॉलेजेस सेलेक्ट कर सकते हो, मल्टीपल यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर सकते हो और आपकी जो फॉर्म की फीस है वो आपको एक ही बार पे करनी होती है, ठीक है। तो आप चाहे इसका बी फार्मा का फॉर्म फिल कर रहे हो या इसके साथ कुछ और भी कर रहे हो, जैसे मैंने कल भी एक वीडियो अपलोड करी थी आपका BHU में पैरामेडिकल से एडमिशन से रिलेटेड, ठीक है, जो BHU में पैरामेडिकल का एडमिशन है उस पर भी वीडियो अपलोड करी थी, तो वो भी अगर आपको चेकआउट करनी हो तो जाकर चैनल पर देख लेना, ठीक है। तो आप मल्टीपल कोर्सेज सेलेक्ट कर, कर सकते हो, लेकिन CUET का फॉर्म आपको एक ही बार फिल करना होगा और एक ही फॉर्म में आप multiple colleges multiple courses select कर सकते हो, तो ये इसका बेनिफिट है यहाँ पर, ठीक है। बाकी और भी जो फ्यूचर में मेरे को लगेगा कि जो अच्छे कोर्सेज है जो आप कर सकते हो उस पर मैं वीडियोस लाता रहूंगा, ठीक है। तो ये समझ आ गया, टोटल आपकी यहाँ पर 60 सीट्स रहने वाली हैं। अब उसके बाद कुछ और इन्फॉर्मेशन हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए कौन कौन एलिजिबल होगा वो सब चीजें देख लेते हैं।
ठीक है, तो ये सब तो आपको पता ही है कि सीयूईटी का जो एग्जाम है वो आपका सीबीटी मोड में होता है। तो अब यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है वो ये है कि आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी इस स्ट्रीम से अपना क्लास ट्वेल्थ किया होना चाहिए। ठीक है, और यही जो है ये आपके डोमेन सब्जेक्ट्स रहेंगे आपके सीयूईटी के एग्जाम में। मतलब जब आप सीयूईटी के एग्जाम में अपीयर होगे तो वहां पर आपको फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, मैथ्स का, इन तीनों का एग्जाम आपको जो है देना होगा। समझ आ गई बात? ठीक है, बाकी डोमेन सब्जेक्ट्स क्या होते हैं वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको जब आप एप्लीकेशन फॉर्म वाली वीडियो देखोगे जिसका लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया है, तो वहां से आपको पता लग जाएगा। ठीक है, तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वाले जो मतलब जो मैथ्स स्ट्रीम के बच्चे हैं वो मैथ्स का एग्जाम देंगे फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ, और जो बायोलॉजी स्ट्रीम वाले हैं वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का एग्जाम देंगे सीयूईटी में। ठीक है, तो ये आपको एग्जाम देना होगा। बाकी टेन प्लस टू जो मैंने बता दिया कि पीसीबी पीसीएम दोनों ही कैंडिडेट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं। और एज के बारे में अगर मैं बताऊं तो मिनिमम जो 17 इयर्स आपकी एज होनी चाहिए 31 दिसंबर 2023 तक। ठीक है, तो 31 दिसंबर 2023 तक जो आपकी मिनिमम एज जो है वो 17 इयर्स कंप्लीट हो जानी चाहिए, तभी आप ये कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। ठीक है, बाकी फीस वगैरह के बारे में भी हम लोग आगे डिस्कशन करने वाले हैं। और बाकी अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसने डी फार्मा कर रखा है, अगर किसी ने डिप्लोमा कर रखा है ऑलरेडी, ठीक है, फार्मेसी से, तो वो भी बी फार्मा लेटरल एंट्री में एडमिशन ले सकता है। लेटरल एंट्री का मतलब होता है कि सेकंड ईयर में डायरेक्टली एडमिशन मिल जाता है, उसको फर्स्ट ईयर की पढ़ाई नहीं करनी पड़ती। तो उसका जो एडमिशन होगा वो भी आपका सीयूईटी के कोर्स के बेसिस पर ही रहने वाला है। और वहां पर जो आपसे आपको डोमेन सब्जेक्ट जो सेलेक्ट करने होंगे वो सिर्फ केमिस्ट्री और बायोलॉजी सेलेक्ट करना पड़ेगा, फिजिक्स का एग्जाम आपको नहीं देना पड़ेगा अगर आप बी फार्मा लेटरल एंट्री में अप्लाई करते हो। ठीक है, <clears throat> उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। आगे जो इन्फॉर्मेशन है ये तो एम फार्मा के बारे में, ठीक है। तो अब हम फीस की बात कर लेते हैं। तो बैचलर ऑफ फार्मेसी जो फर्स्ट यहाँ लिखा हुआ है, तो बेसिकली ये सेल्फ फाइनेंस कोर्स है, इसलिए इसकी थोड़ी सी फीस ज्यादा है यहाँ पर कैंपस के अंदर। ठीक है, तो details of fees for self finance course यहाँ पर लिखा है, पहला लिखा है बी फार्मा। तो इसकी जो आपकी कोर्स फीस रहेगी पर सेमेस्टर वो रहेगी आपकी ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज। उसके साथ साथ आपको एक सिक्योरिटी डिपॉजिट भी जमा करना पड़ता है जो कि पांच हजार होता है, वो आपके एडमिशन के टाइम पे एक ही बार जमा होता है। ठीक है, और वो आपको रिफंड भी कर दिया जाएगा चार साल के बाद, इन केस आपका सब कुछ सही रहता है। मतलब आप मतलब ये जो कॉशन मनी लिया जाता है वो इसलिए लिया जाता है कि इन केस कभी आप फ्यूचर में कुछ भी कॉलेज का कॉलेज की प्रॉपर्टी का लॉस करते हो तो वो उस अमाउंट में से आपका डिडक्ट किया जाता है। ठीक है, और कुछ नहीं रहता, आपका बिहेवियर वगैरह सब कुछ सही रहता है, तो ये फाइव थाउजेंड आपको एज इट इज मिल जाएंगे चार साल कोर्स कंप्लीट करने के बाद। बाकी जो आपकी पर सेमेस्टर फीस है वो आपकी ट्वेंटी वन थाउजेंड है। बाकी तीन चार हजार रुपए आप एग्जाम फीस लगा सकते हो पर सेमेस्टर की। और किसी को अगर हॉस्टल वगैरह लेना होगा, हॉस्टल वगैरह के बारे में आप इन्फॉर्मेशन इसका ब्रोचर डाउनलोड करके चेकआउट कर लेना। ठीक है, तो उसकी फीस जो है वो शायद यहाँ पर अलग रहेगी। ठीक है, तो लगभग आप ये मान सकते हो कि पच्चीस हजार रुपये पर सेमेस्टर का यहाँ पर आपका खर्चा रहने वाला है। ठीक है, तो पच्चीस जो है एक एक सेमेस्टर करेगा तो आठ सेमेस्टर में यानी कि आपका टू लाख रुपीज जो है फीस वो पूरे कोर्स की यहाँ पर रहने वाली है। क्लियर है?
अब इसके बाद जो है आगे कुछ और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये फॉरेन कैंडिडेट्स के लिए, तो इससे हमारा अभी कुछ मतलब नहीं है, ठीक है। बाकी अगर इनकेस आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आ, मतलब इस कॉलेज के बारे में, कोर्स के बारे में, तो यहाँ पर ये इनके नंबर्स भी दिए गए हैं प्रोफेसर्स के, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंस के हैं। तो ये जो नंबर लिखा है ये प्रोफेसर अब्दुल फारूक का लिखा है, तो आप इनसे भी कॉन्टेक्ट करके कुछ भी इन्फॉर्मेशन पूछ सकते हो इस कोर्स के बारे में। क्लियर है। और ये एग्जामिनेशन फीस वगैरह लिखे तो सोलह सौ रुपये फीस जो है वो यहाँ पर रहती है एग्जामिनेशन की फीस, जो कि मैंने कहा था लगभग तीन तीन से चार हज़ार रुपये होती है, ठीक है। तो सोलह सौ रुपये फीस है आपकी। और बाकी ये ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो ये आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी बी फार्मा कोर्स के रिगार्डिंग, ओके। और बाकी कुछ छोटी मोटी फीस भी हो सकती है, जैसे रजिस्ट्रेशन फीस हो गया, काउंसलिंग फीस हो गया, एडमिशन फीस हो गया, ये सब आपको स्टार्टिंग में पे करनी पड़ती है एक बार। बाकी जो आपका खर्चा रहेगा वो पच्चीस हज़ार के आसपास रहेगा एक सेमेस्टर का यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ से बी फार्मा परस्यू कर सकते हो। और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है। बाकी इस तरीके के जो कोर्सेज पर इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो इनकेस अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, आपको ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस मिलते रहेंगे। और अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना।